जुल्म के टक्कर से हमारी मांगे पूरी हो, चाहे जो मजबूरी हो, हमारी मांगे पूरी हो, चाहे जो मजबूरी हो,
निशातगंज शिक्षा निदेशालय पर इस वक्त शिक्षा मित्रों का प्रदर्शन जारी है। मैं आपको बताना चाहूँगा ये समायोजन को लेकर प्रदर्शन का हो रहा है, जो इनका मानदेय है दस हज़ार उसको उसको लेकर भी है। मैं आ, आपको एक बार संख्या दिखाना चाहूँगा कि इनकी जो संख्या है काफ़ी संख्या है। सुबह से ही ये एकत्रित होना शुरू हो गए थे और इन, इनमें आपको दिखा रहा हूँ पूरे कैंपस में कम से कम ये हज़ार से भी ज़्यादा शिक्षा मित्र यहाँ पर मौजूद है। हमारे साथ यहाँ कुछ उनके पदाधिकारी भी मौजूद है, हम उनसे बातचीत भी करेंगे।
मैं गदाधर दुबे, प्रांतीय वरिष्ठ उपाध्यक्ष, आदर्श शिक्षा मित्र वेलफेयर एसोसिएशन।
किस लिए आप लोग यहाँ पर?
सबसे पहले मैं आपको धन्यवाद देना चाहूँगा कि आप मेरी आवाज़ बन के लोगों तक मेरी बात पहुँचाने के लिए आए। हम लोग यहाँ अपनी मांगों के संदर्भ में आए हैं कि अध्यादेश लाकर हमें पुनः शिक्षक बनाया जाए। हम बाईस जुलाई से लगातार बी आर सी स्तर पर खंड शिक्षा अधिकारी के माध्यम से, बारह अगस्त को जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी के माध्यम से माननीय मुख्यमंत्री जी को ज्ञापन दिए, यहाँ भी नोटिस दिए अपनी मांगों के समर्थन में, लेकिन सरकार के लेवल पर, विभाग के स्तर पर हमारी कोई बात को संज्ञान नहीं लिया गया। मैंने उसमें अल्टीमेटम भी दिया था कि पाँच सितंबर शिक्षक दिवस को हम आएंगे, लेकिन कोई बात नहीं हुई। इनके उदासीन रवैये से क्षुब्ध होकर हम अपनी मांगों के समर्थन में निदेशालय घेरने आए।
आज शिक्षक दिवस है और आज शिक्षक दिवस के दिन ही शिक्षक धरने पर बैठा हुआ है।
यही बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है उत्तर प्रदेश के लिए कि एक लाख अड़तालीस हजार परिवार जो कहने के लिए शिक्षक है, काम करने के लिए शिक्षक है, लेकिन सुविधाओं के लिए भिक्षक है। दस हजार रुपये आज के तिथि में मानदेय पाता है, वो भी नियमित नहीं पाता है। कितनी पीड़ा के साथ जी रहे हैं हम। हमारी दुर्दशा यह है कि हम न एक अच्छे पिता बन पाए, न ही एक अच्छे पुत्र बन पाए, न बेटे की परवरिश कर पाए, न बाप का इलाज कर पा रहे हैं। ये बहुत दुखद है हमारे लिए और इसीलिए हमने शिक्षक दिवस चुना कि आप जैसे पत्रकारिता के जुड़े लोग हमारी वेदनाओं को, पीड़ाओं को लोगों तक पहुंचाएंगे। मैं आपके माध्यम से माननीय मुख्यमंत्री जी से और अधिकारियों से अपील और आग्रह करना चाहता हूं कि शीघ्रातिशीघ्र हमारी मांगों को संज्ञान लेते हुए पूरा करें, अन्यथा की स्थिति में बेबसी बहुत खतरनाक होती है और उत्तर प्रदेश का शिक्षा मित्र बेबस हो चुका है। कहा जाता है कि भूख इंसान को गद्दार बना देती है, बागवा एक बाग को बीमार बना देती है। ऐ भूखे पेट को इंसानियत सिखाने वालों, भूख इंसान को गद्दार बना देती है।
मेरा नाम रीना सिंह है। मैं आदर्श समायोजित शिक्षक शिक्षा मित्र वेलफेयर एसोसिएशन की प्रतापगढ़ अध्यक्ष और प्रांतीय सचिव हूँ।
आप लोग क्यों यहाँ पर धरना दे रहे हैं, इसका क्या रीजन है?
हम लोगों को धरना देने का कोई शौक नहीं है। मैं अपने आदरणीय उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री जी से कहना चाहती हूँ कि हम लोग अध्यापक हैं और अध्यापक का काम होता है शिक्षक दिवस पर सम्मान पाना, लेकिन आज हमारा दुर्भाग्य रहा है कि हम दो हज़ार एक से लड़ते लड़ते महोदय सहायक अध्यापक बने। सर्वोच्च न्यायालय ने हमारा समायोजन निरस्त किया, आप उसका पालन किए, हमें कोई दुख नहीं है। लेकिन मैं अपने उत्तर प्रदेश आदरणीय मुख्यमंत्री जी से कहना चाहती हूँ कि जैसे पूर्व में आप गोरखपुर में कहे थे अखिलेश सरकार में कि शिक्षा मित्र शिक्षक है और बिरादरी की दरी पर बैठे अच्छा नहीं लगता है, आपको तो विद्यालय में रहना चाहिए। आज मैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी को बताने आई हूँ शिक्षक दिवस पर अपना वादा याद करिए आदरणीय मुख्यमंत्री जी कि आप आज कैसे भूल गए कि हम शिक्षक हैं, हमको विद्यालय में रहना चाहिए। आप दस हजार रुपए हमको देते हो, आप कहते हो पैंतीस सौ से दस हजार दे रहा हूँ। आपके बेसिक शिक्षा मंत्री कहते हैं कि हम तीन गुना बढ़ा दिए हैं, लेकिन हम आपसे कहते हैं आप चालीस हजार पर से लाकर मुझे दस हजार पे किए हो, ना कि पैंतीस सौ से दस हजार पे किए हो। अब आप बताइए मुख्यमंत्री जी, दस हजार रुपए में खुद का खर्च नहीं है, हम बीमार होते हैं, कुछ होता है, दस हजार रुपए तो जांच में चली जाती है। हम अपने बच्चे की फीस कहाँ से दें, हम अपने बूढ़े माँ बाप को कहाँ से देखें, हम अपने परिवार को कहाँ से देखें, हम दो वक्त की रोटी कहाँ से बनाएं। आप बताइए आदरणीय मुख्यमंत्री जी, आज हमको कष्ट इस बात का हो रहा है कि हमारे उत्तर प्रदेश आदरणीय लोकप्रिय मुख्यमंत्री जी, जिन पर नाज होता है हमको, और आपके सरकार में उत्तर प्रदेश का आपका शिक्षा मित्र आज लखनऊ की सरजमी पर अपना वादा याद दिलाने आया है। मैं कहना चाहती हूँ मुख्यमंत्री जी से, ज्यादा कुछ नहीं, आप हमारा परिवार चलाने के लिए इतना कर दीजिए कि सम्मानजनक तरीके से हमको बारह महीना कर दीजिए, प्लस हमको आप पूर्ण समायोजित सहायक अध्यापक के सहायक अध्यापक के बराबर वेतन मान दे दीजिए, हम लखनऊ से चले जाएंगे खुशी खुशी। धन्यवाद।
देख सकते हैं कि शिक्षक दिवस पर यहाँ पर शिक्षा मित्रों का प्रदर्शन जारी है। काफ़ी मात्रा में यहाँ पर शिक्षकों का प्रदर्शन भी चल रहा है, अपनी मांगों को लेकर यहाँ पर प्रदर्शन कर रहे हैं। इन्होंने पहले ही कहा था कि शिक्षक दिवस पर हम लोग प्रदर्शन करने आएंगे। अमर उजाला से कुलदीप सिंह।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।